दही में नमक, खल्दी, गरम मसाला, वीरा पाउडर, लाल मुची, अद्रग, लेतन, हरी मुची और धनिया पेज डालेंगे उसमें डालेंगे सरसुखा तेल और कस्तूरी मीती करके चिकन को मैरनेट करके पका लेंगे दूसरे तरफ दूद में अंडा डालेंगे उसमें नमक और बेक्टिंग पाउडर डालके गेहू का अटा और मैदा लेंगे और आटा गून लेंगे और प्याज और बाकी की सब्जियों को स्लाइस में काट लेंगे चिगन के भी चोटे डिपीची कर लेंगे इसमें धनी चटनी व्याजीस टमैटो कैचप मियोनिस डालके मिस्कर लेंगे और एक लोई लेके परांठे जैसे बेल लेंगे इस तरह से रोल करते वे बनाएगा तो परांठा सॉफ्ट बनेगा और इसको हम थोड़ा सा ऐल लगा के सेख लेंगे बस परांठा बन गया है उसमें फिलिन डाल के रोल कर लीजिए काठी रोल त्यार है